छत्तीसगढ़ विधानसभा में मानसून सत्र का दौर जारी है। इसी कड़ी में लगातार आज अंतिम दिन भी सदन में कई मुद्दों को लेकर विपक्ष सरकार को घेरने की रणनीति बनाई हुई है। इधर सरकार की ओर से भी विपक्ष को जवाब देने में पूरी तैयारी कर ली गई है। मानसून सत्र के बीते 4 दिनों में लगातार विपक्ष के द्वारा छत्तीसगढ़ में बढ़ते अपराध और बेलगाम होते अपराधियों को लेकर सदन में गर्मा गर्म चर्चा होती रही। इसी बीच राज्य सरकार की ओर से गृह मंत्री विजय शर्मा ने भी विपक्ष को माकूल जवाब दिए हैं। कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ में बेलगाम होते अपराध पर विधानसभा का घेराव 24 जुलाई को किया था, जिसके जवाब पर गृह मंत्री ने भूपेश बघेल के शासनकाल में हुए अपराधी के फोटो को दिखाकर एक एक जवाब दिया। उन्होंने ये भी स्वीकार किया कि साय सरकार में केवल बलौदा बाजार घटना ही एक बड़ी घटना है, जिसके सभी अपराधियों को सजा दिया जाना तय है।
नहीं, बहुत माकूल जवाब सबको दिया गया है। उनसे पूछा गया है कि किस तरीके से सितंबर 2023 में भिलाई में मलकीत सिंह को हिंदुस्तान जिंदाबाद कहने पर मौत के घाट उतार दिया गया था, ये क्या हुआ था उस समय, ये पूछा गया है। उनको ये पूछा गया है कि कवर्धा में किस तरीके से भगवा ध्वज के अपमान के उपरांत भी दिन भर लोग चिल्लाते रहे, एफआईआर नहीं हुआ, ये कौन सा लॉ एंड ऑर्डर था, ये पूछा गया उनसे। मैंने खुद का अपना विषय बताया है कि जब मैं जेल में था तो जाकर कवर्धा के थाने में मेरे खिलाफ एट्रोसिटी एक्ट लगा दिया गया था, मेरे खिलाफ आर्म्स एक्ट लगा दिए गए थे। ये मेरे साथ ही खुद हुआ है। मैंने पूछा कि फर्जी एफआईआर के क्या स्थितियां उस समय थी, वो आप बताएं। एक बात और हुई है वहां पर कि बस्तर के उस तनाव को हम सब ने सुना है और देखा है। बस्तर में किस तरीके से घटनाएं हुई थी, किस तरीके से जो धर्मांतरित हो चुके लोग थे उन्होंने मूल आदिवासियों को पीटा यह कह करके कि तुम धर्मांतरण नहीं करते हो। यह हुआ था बस्तर में और कोई सुनने वाला नहीं था। वहां पर जो तत्कालीन एसपी थे उन्होंने लिख करके चिट्ठी कहा था सरकार से कि आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, आने वाले समय में यहाँ सामाजिक व्यवस्था बिल्कुल बिगड़ सकती है। वो आज हम लोग देख रहे हैं बस्तर में, जो आज रोज आप सुनते होंगे कि इस गाँव में ये हो गया, वहां पर दफनाने के लिए लोगों के बीच विवाद हो गया, गाँव गाँव में विवाद जो आज खड़ा हो गया है वो तत्कालीन सरकार की उदासीनता के कारण।